अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी की एक ज़रूरी इंपॉर्टेंट अपडेट। मतलब इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे हैवी ड्राइवर का काम कैसा होता है, उनको सैलरी कितनी मिलती है, कितने टाइम उनको काम करना पड़ता है, क्या क्या उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आप ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि हैवी ड्राइवर के कार्य कई तरीके से होते हैं। जैसे कि कुछ लोग कंक्रीट का काम करते हैं, वहाँ पर जो ट्रक हो चलाते हैं वहाँ पर 4 व्हीलर या 6 व्हीलर इस तरह से हो सकता है। इसके अलावा ट्रक होता है और जो यहाँ पर बस होती हैं, तो ये सारे जो है हैवी ड्राइवर में आते हैं। अगर यहाँ पर 6 व्हीलर या 4 व्हीलर इस तरह के होते हैं और हैवी जो रोड पर चलाते हैं उनको हैवी ड्राइवर बोलते हैं। तो वहाँ पर दिक्कत सिर्फ इतनी ही है कि उनको यहाँ पर जागने की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहाँ पर उनको दिक्कत ये होती है कभी कभी ट्रैफिक में फंस सकते हैं या बाकी और भी कुछ इस तरह की दिक्कत हो सकती है। बाकी उनको खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं है, घूमने की कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी रह सकते हैं। अगर यहाँ पर बाकी उनके काम की बात किया जाए तो यहाँ पर उनको काम में कोई भी खास दिक्कत नहीं होने वाली है। लेकिन यहाँ पर जो उनकी सैलरी है वो काफ़ी कम कुछ जगहों में होती है। जैसे कि स्टार्टिंग में किसी भी कंपनी के अंदर अगर आप जाते हो तो वहाँ पर 1500 भी हो सकती है, इसके अलावा 2000 भी हो सकती है या 3035 भी हो सकती है। यानी अगर आप रिटर्न हो तो 2000 के ऊपर आपको दिया जाएगा, अगर आप रिटर्न नहीं हो तो आपको 2000 के अंदर ही सैलरी स्टार्टिंग में दिया जाएगा। और इसके साथ अगर आपका एक्सपीरियंस है तो वो डिपेंड होता है कि आप किस कंट्री का एक्सपीरियंस लेकर सऊदी अरब में अभी जा रहे हो, तो उसके हिसाब से आपको काम दिया जाएगा, उसके हिसाब से आपको सैलरी दी जाएगी। लेकिन ये क्लियर करना होगा कि आप कहाँ पर किस जगह में काम करने के लिए जाते हो। अगर आप टैंकर में जाते हो, इसके अलावा खुद के काम में जाते हो जैसे कि बालू, सीमेंट, मोरंग इस तरह का कार्य करते हो, तो वहाँ पर डिपेंड होता है, इन काम में ज़्यादा होता है। जैसे कि टैंकर में आपकी सैलरी काफ़ी ज़्यादा होती है, एक्स्ट्रा इनकम भी हो जाती है। सऊदी अरब के अंदर अगर आप बस ड्राइवर के काम में जाते हो तो वहाँ पर आपकी जो सैलरी होती है वो फिक्स होती है, लगभग आपकी सैलरी 2000 के ऊपर होने वाली है। लेकिन वहाँ पर आपको कोई भी एक्स्ट्रा पैसा नहीं मिलने वाला है। हो सकता है कि कहीं पर आपको मिल जाए, क्योंकि स्कूली बस होती हैं और कुछ जगहों में क्या होती हैं कि गवर्नमेंट की बस होती हैं, तो वो सारी चलती रहती हैं। कुछ ही हो सकता है, कुछ ही चांस होता है जहां पर आपको कुछ एक्स्ट्रा इनकम हो जाए, लेकिन ये उम्मीद नहीं की जा सकती है। इसके अलावा हम आपको बता दें कि अगर यहाँ पर आपके काम के घंटे की बात करें तो वहाँ पर आपको लगभग 8 से 10 घंटे काम हो सकता है। 8 घंटे जैसे कि गवर्नमेंट में अगर कोई भी काम है तो वहाँ पर 8 घंटे, लेकिन अगर प्राइवेट में है तो 10 घंटे या 12 घंटे उस तरह से हो सकता है। लेकिन आपको ओवर टाइम भी दिया जाएगा अगर आप प्राइवेट में किसी भी जगह जा रहे हो। इसके अलावा अगर यहाँ पर बात करें पूरे क्लियर की तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, सैलरी भी अच्छी मिलने वाली है। यहाँ पर सबसे अच्छा काम एक तरह से हो सकता है अगर आप हैवी ड्राइवर में सऊदी अरब के अंदर जाते हो, किसी भी कंट्री के अंदर हैवी ड्राइवर में जाते हो तो। दोस्तों हैवी ड्राइवर में सबसे अच्छा काम यहाँ पर कंक्रीट लेकर ले जाना और डालना, ये काम है। इसके अलावा अगर आप टैंकर चलाते हो तो ये दो काम आपके लिए सबसे बेस्ट हैं, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कमाई होने वाली है। मतलब ये है कि आपका ओवर टाइम और एक्स्ट्रा इनकम काफ़ी ज़्यादा है। ये मानकर चलिए कि 50,000 से ऊपर ही आप कमा सकते हो अगर आप इन दो काम को पा जाते हो और सऊदी अरब के अंदर जाते हो। इसके अलावा किसी भी कंट्री में जाते हो तो लगभग इतनी ही कमाई आपकी होने वाली है।